नमस्कार सात्यों स्वागत आप सभी के मेरे यूट्यूब चैनल में सात्यों यदि आप ये computer center संचालक है या फिर आप कोई computer online के दुकान चलाते हैं तो आपको अगर CST Center के आउसकता है तो आप अपने ही computer center से इसके लिए apply कर सकते हैं बहुत ही असानी से जैसा कि आप सभी ज कोजनाई भी इसमें दे दी गई हैं तो एक आप अच्छी income कर सकते हैं तो आएए मैं आज आपको इस वीडियो में बताता हूं step by step कैसे आपको CST Center के लिए apply कर सकते हैं चलिए सात्यों हम देखते हैं इसका पूरा full process सात्यों आप सबसे पहले अपने Google Chrome में जाए Google Chrome में करके आप टाइप कर रजिस्टे.csc.go.in आपको इसकी लिंक में दिसक्रेशन में भी द्यू ही है आप चाहिए तो डिसक्रेशन से डारेट लिंक से भी क्लिक करके जा सकते हैं जैसी आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने CST के इस तरह से वेपेज ओपन हो आप पर करेंगे और apply का option में जा करके देखिंगे सात्य आते हैं तो हमें apply करना है तोısलिए आप यहां apply क क्लिक करेंगे जैसे हमने apply क्लिक क्किए तो यहां देखे 4 उपसाओ ऑपन हुए है तो यहां और जर्यश्टेसन के लिए new registration के लिए questions क्लिक कर ना होगा हमाय सामने आ आप जाएंगे देखे select application type जैसे हम यहां क्लिक करते हैं तो देखे यहां बहुत सारे option दिये हुए है CSC VLE आप देख सकते हैं CSC VLE, SSG, FPO, FPS इस तरह मतलब बहुत सारे अगर आपकी कोई company है आपको कोई group है, कोई संगठान है तो आप इनके अंतरकत एक CSC ID ले सकते हैं और यदि आप personally ले रहे हैं तो आप CSC VLE पर क्लिक करेंगे और आप इसके तुरू ले सकते हैं सात्यों हम यहां देख रहे हैं कि यहां यह option दिया है tech certificate number दोस्तों इस समय CSC ID लेने के लिए tech certificate number compulsory कर दिया गया है CSC के द्वारा तो आपको इसके लिए एक छोटा से exam देना होगा और आप इस number को असानी से ले सकते हैं अभी फिलहाल आप चाहें तो सिधे apply करके उस number का use करके CSC ID ले सकते हैं एक्जाम आप अभी देना चाहे अभी दे चाहे बाद में दें हम apply पर जाएंगे तो देखे यहां tech certificate का option दिया है यहां आप क्लिक कीजिएगा वापस जहां हमने tech certificate क्लिक किया तो आपके साबने इस तरह का एक page open हो जाएगा जैसे इस page open होता है तो हम क्योंकि नए है हम login with us में जाकर के क्लिक करेंगे देखिए आप यह टेली सेंडर certificate course है इसे हमें करना होता है अगर आप पहले से CSC ID है आपकी तो आपको यहां से login करना होगा और CSC ID होने के बाद tech certificate करना क्योंकि पहले बिना उसके दिया गया था पर नए में यह compulsory है तो हम यहां आपको यहां एक बात का विशेज ध्यान देना है कि इसमें आप जो भी अपनी information फुल्फिल करेंगे वहां आपके अधार card से से मैच होना चाहिए अगर कहीं पर अधार card में capital है लेटर तो आपको capital लिखना है कहीं small है तो small लिखना कहीं नंबर है तो numbers लिखना है क्योंकि अगर आपने दोस्तों एक बार इसका जो payment होता है 1480 रुपए पे कर दिया अगर तो उसके बाद वह payment आपका refundable नहीं होता है और किसी कारण से अगर आपका form रिजेक्ट होता है तो आपको पैसा भी नहीं मिलेगा और आपका form रिजेक्ट हो सकता है तो दोस्तों आपको इस बात कर विशेज ध्यान देना कि आप बिल्कु जैसा अधार कारण में आपके information लिखी है सेम बैसे information आप इसमें टाइप करेंगों खास करके आप address के विशेज ध्यान देंगे क्योंकि address में दिक्कत होती है और फिर लास्ट मजब हम यहां आएंगे तो यहां देख रही है जो capture है तो एक बार आप click here करके capture को renew कर लें क्योंकि पुराना क्लिक here करके नया capture generate कर लें साथ आपको इसी का विशेज ध्यान देदा है कि अधार कार्ट से सेम information इसमें आपको फिल्फिल करना जहां जैसा वर्ड लिखा है वहां वैसा ही वर्ड आपको फिल्फिल करना है कहीं भी अपने मन से कुछ भी नहीं करना है अगर आपके address में कह फिल्फिल कर लिया है और आप इसे submit कर दीजिए submit करने के बाद यह payment प्रोसेस में आएगा जो हम आपको नहीं रिखा पाएंगे को पास कर ले बहुत इजी एक्जाम होता है टेक सेटिफिकेट के ही साइट पर आप जाएंगे तो वहां से पूरा पर टेक सेटिफिकेट नंबर हमारा आ चुका है भले हमने अभी अग्जाम नहीं दिया है बाद में एक्जाम दे सकते हैं यह तुरंत भी दिया है और पास हो गए है तो कोई दिख्कत नी बहुत असा पेपर होता है तो हम यहां पर यह नंबर को fulfill करते हैं हमारा टेक सेटि step में और यहां अभी देखे mobile number अपना fulfill कर रहे हैं और इसके बाद हमने capture fulfill किया अपना और capture fulfill करने के बाद इस form के पहले step हम submit करेंगे तो टेक certificate आपको मैं फिर बताता हूं कि आप चाहे तो अभी चाहे बाद में दे उससे कोई issue नहीं है आपको number generate हो आता है payment करने के बाद आप उस number को डालके इस form को submit कर सकते हैं हमने submit किया है तो अब आपके mobile number पर एक password जाएगा एक OTP आया तो हमारे mobile नंबर पर जो OTP आया है उस OTP को हम में यहां इंटर करेंगे और यहां पर अपनी एक email id इंटर करेंगे उसके पर फिर साम यहां capture करेंगा इस form को submit करेंगे हमने जैसे यहां पर submit किया तो इंटर email क्योंकि आपको अगला OTP आपके email id पर आएगा तो इसलिए email आप वही यूज़ करें जो कि आप इसमें पर्मनिट यूज़ करना चाहते हैं CST ID में आप चाहां तो एक नया email id बना लें इसके लिए अलग से ज्यादा बहतरिन ज्यादा अच्छा होगा दोस्तों हमने जैसे इसे यहां से सेंटर करेंगे हम और फिर से जो कैप्चा दिया है उस कैप्चा को इंटर करेंगे तो आप अपने email id सो OTP निकाल के यहां असानी सेंटर करें इसलिए आप नया ही email id बनाए तो अच्छा है क्योंकि वही email id आपको future में हमेशा काम आएगा जब भी CST में कुछ काम होगा तो आपको वही email id पे mail आया करेंगे तो नया email id बनाना ज्यादा बहतर है ज्यादा अच्छा है हमने यहां पर capture फुल्फिल किया email id से हमने अपना OTP निकाल लिया है और फिर सब्मिट किये जैसे हम सब्मिट करते हैं तो हमाई सामने इस तरह से फिर एक नया page open होता है अब इस page में हमें अपना अधार नंबर फुल्फिल करना है और साथ में हमारी पूरे address का discussion डालना है पूरा जो भी है हमारे बारे में personal information पूरी यहां फुल्फिल की जाएगी आपको ध्यान देना है अधार का नंबर जो है आपका अधार नंबर बिल्कुल सही हो उसमें कुछ गलत न हो हम यहां अपना अधार नंबर फुल्फिल करेंगे अधार नंबर और साथ में हमारी पूरे information इस्टेट हमारा जो डिस्टिक है जो location है गाउं विलेच पूरा फुल एड्रस यहां पर इसी से select करके हमें submit करना होगा जो भी पंचायत है आपकी पंचायत का नाम पूरे information य अब आपका location टाइप क्या है रूरल है के अर्बन यहां आप select कर लें रूरल के हैं तो रूलर अर्बन के तो अर्बन यह देखिए इसमें धिहान देजिए का authentication टाइप में आपको क्या करना है वाविक सी बात है आप mobile नंबर यूज़ कर रहे हैं और अधार सा link है तो आप यहां OTP करेंगे अगर आपके बार fingerprint machine है तो आप FMR कर सकते हैं पर यहां अगर आप mobile का यूज़ कर रहे हैं तो आप OTP में क्लिक कीजिए और यहां पर capture को एक बार refresh कर दीजिए क्योंकि capture तक aspire हो गया होगा और यह से आप टिक करेंगे जो भी declaration है और यहां हम इसे submit करते हैं पूरी हमारी personal information fulfill करने के पाद आप जैसे ही से submit करेंगे तो आपके सामने अब एक OTP आपके अधार नंबर पर जाएगा क्योंकि आपने यहां पर जो authentication के लिए था अधार नंबर दिया थो तो OTP आपके अधार पर आता है तो यहां हमने दिया फिर से अधार नंबर आपको इस बात का विसेज ध्यान देना है कि आपका mobile नंबर आपके अधार से attach हो और आपका email ID भी आपका अधार में update हो तो इस बात को आप ध्यान देंगे हमने जैसे यहां पर OTP में click किया तो आप हमारे अधार नंबर पर जो नंबर हमारा अधार कार्ड में हमारा attach है update है उस प जरूरी है ने तो आपका csc registration नहीं हो पाएगा हमारा OTP आ चुका है हमने हमने यहां अपना OTP जो अधार नंबर पर आया उसे डाला है mobile नंबर से निकालके और इससे submit किया है यह process ही सबसे critical process है आपको इसका ध्यान देना है कि आपका अधार नंबर इससे जरूरी add होना जर और साथ में mobile नंबर verified दिखा चुका है क्योंकि तीनों से हमने OTP पहले submit कर चुके हैं तो इस तरह से यह तीनों चीज़े verified हो चुकी है अब आपको यहां अपनी photo है photo download करना है ध्यान देना है कि आपकी photo 9 MB से कम और 20 MB से ज्यादा नहीं होना चाहिए तो आप एक photo पहले ही ब upload की अब एक kiosk का आपको नाम देना है आप जो नाम देंगे उसे नाम से आपका kiosk center पहचाना जाएगा तो आप यहां कुछ भी एक नाम दे सकते हैं जिस नाम से आपको अपना center का नाम रखना है वह नाम आप यहां डाल दीजिए और यहां आप पुरा address जिस address पर आपको की जाएगी उसके बाद दोस्तों यह है latitude और longitude यह जो हमें map में set करना होता है इससे हम आगे बताएंगे आप कैसे set करेंगे इसके बाद आप आप यहां आईए अपना pen card pen card number आप साउधानी से अपना fulfill करेंगे जो भी number है उसी number को यहां डालना है कुछ में उसमें mistake ना हो यहां आपका personal है तो आप individual में डालेंगे अकर आप कोई company का ले रहे हैं तो company का pen card number यहां आप इंटर करेंगे तो इस तरह सो दोस्ता आगे हम आते हैं देखें यहां banking detail account type में हम आ चुके हैं account type में आपको अपने account की पूरी information डालनी है देखें pen card आपका verified हो गया 100% मैच हु यहां फिर हमें हमारी bank की पास्ट यहां upload करना है यहां हम upload कर देंगे हमने पास्ट बूड की इसके बाद के वाई सी documents के लिए आप क्या देना चाहते सबावी का अधार काड़ी हमने हर जगा यह यह तो हम यहां अधार कार्ड को यहां upload कर देते हैं इसका आप साइट पहले किया और इस process के बाद यहां हमने time and condition को agree किया जो भी csc के time and condition है हाँ अभी हम आपको बताएंगे कि यहां longitude and latitude कैसे हमारा set करना है क्योंकि बिना इसके आपका process आगे नहीं बढ़ेगा दोस्तों यह तो typical काम है तो इसे हम तो हम सेट करेंगे जो pointer है उस pointer को लेकर के हम उस place पर ले जाएंगे जिस place पर हमें CSC ID लेनी है जो place हमारा है जहां पर हम रहते हैं तो हम यहां ते से plus करके जूम करते जाएंगे जूम करके हम आगे बढ़ते जाएंगे पहले आप देखे भारत में उसके बाद आप कि डिस्टिक में है उस डिस्टिक तक पहुंचे उस pointer को जाने के बाद हमें उस जगह पर चाहिए वह तैसील है उस तैसील को जो गाओं है उस गाओं का एरिया दिखा देगा मैप में उस एरिये में आपको जाकर करके इस point को वहां पर fix करना है रखना है जिससे कि वह point उस जगह को capture कर सके उसके थोड़ा आसपास भी है तो वह चल यहाँ पर पूरा प्रोसेस को अपडेट करने में और यह देखिए हमने सम्मिट किया यह आपके सामने एक रिफरेंस नंबर आ चुका है application रिफरेंस नंबर इसको प्रिंट करके अपने पास पर रख लें इस page को और यह आपको आगे future में अपना status चेक करने में काम आएगा तो इस तरह से आपका पहला प्रोसेस complete हुआ है इसके बाद यह detail जो भी आपके CSC के district manager होते हैं हर district में district manager है CSC के उनके पास ही detail पहुँच जाती है वो लोग आपके CSC center आएंगे वहाँ पर आके verify करेंगे आपका center है की नहीं कैसा center है क्या-कैस विधाए है और उसके बाद को okay करके आपका CSC ID आपकी approval कर देगे तो इस तरह से district manager के द्वारा QC करके आपकी CSC ID approval की जाएगी आप अपना status check करने के लिए वापस यहाँ जाएंगे और status check में जाकरके इस reference number को डाल करके आप बीच-बीच में status check कर सकते हैं कि आपकी ID क्यों अभी तक approval नहीं हुई है औ और आप चाहें तो district manager जो भी है आपके local में उनसे content करके उन्हें बदा सकते हैं अपने center को दिखा सकते हैं और approval ले सकते हैं तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी आप CSC ID बना सकते हैं और एक बहुत अच्छा काम है CSC के जो आप बहुत असानी से कर सकते हैं इसमें बहुत हैंदो की इस सकते हैं किसे नहे keepsने अच्छा कर दो दो सकते हैं लेहिसें अच्छा कर दो आपिसो वे।cheण।